नमस्कार व्यूअर्स, और आप सब लोग कैसे हैं? आशा करती हूँ आप सब लोग अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और मेरा शिवपुराण का पाठ अवश्य देखते होंगे। तो सबसे पहले हम जान लेते हैं कि कल तक हमने कहाँ तक पढ़ा था। तो कल तक था कि ब्रह्मा जी कह रहे हैं शिव रुद्रदेव से कि आपने कहा था ब्राह्मण मेरा ऐसा ही उत्तम रूप तुम्हारे अंग विशेष ललाट से प्रकट होगा, जिसकी लोक में रुद्र नाम से प्रसिद्धि होगी। तुम ब्रह्मा सृष्टिकर्ता हो गए और श्रीहरि जगत का पालन करने वाले हो हुए और मैं सगुण रुद्र रूप धारण करके संहार करने वाला होऊँगा। एक स्त्री के साथ विवाह करके लोक के उत्तम कार्य की सिद्धि करूँगा। आपने अपनी कही हुई इस बात को याद करके आप अपनी ही पूर्व प्रतिज्ञा को पूर्ण कीजिए। स्वामी, आपका यह आदेश है कि मैं सृष्टि करूँ, श्री हरि पालन करें और आप स्वयं संहार के हेतु बनकर प्रकट हों। सो आप साक्षात शिव का संहारकर्ता के रूप में प्रकट हुए हैं। आपके बिना हम दोनों अपना अपना कार्य करने में समर्थ नहीं हैं। अतः आप एक ऐसी कामिनी को स्वीकार करें जो लोकहित के कार्य में तत्पर रहे। शंभु, जैसे लक्ष्मी भगवान शिव की और सावित्री मेरी सहधर्मी है, सहधर्मिनी है, उसी प्रकार आप इस समय अपनी सह जीवन सहचरी प्राण बल्लभा को ग्रहण करें। तो कल तक यहाँ तक था। जो नए दर्शक हैं वो जानना चाहेंगे कि मैं पाठ क्यों कर रही हूँ, तो ये एक शुभ कार्य है, मंदिर के लिए है और इसमें मैं आप सब लोगों का सहयोग चाहती हूँ और इसमें चाहती हूँ कि आप सब लोग सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें ताकि ये उद्देश्य मेरा पूर्ण हो पाए। और जो मेरे पुराने सब्सक्राइबर हैं, जो मेरे एक्चुअली जो मेरे सब्सक्राइबर हैं उनको मैं एक बार थैंक्स करना चाहती हूँ। और जो लोग नए जुड़ रहे हैं, जो सब्सक्राइब जो लोग देख रहे हैं, दर्शक हैं, व्यूअर्स हैं, उनको कहना चाहती हूँ कि सब्सक्राइब कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करवाइए अपने फैमिली एंड फ्रेंड्स से, ताकि मुझे ये उद्देश्य मैं पूर्ण कर पाऊँ। तो एक शुभ कार्य है ये। मैं एक अच्छा कार्य करने निकली हूँ और परेशानियों के बावजूद। मेरी फिज़िकल प्रॉब्लम है, मतलब क्या कहें तो ये मेडिकली प्रॉब्लम है, तो उसी की वजह से। तो जो मंदिर का मैं वर्णन कर रही हूँ उस मंदिर की मैं वीडियो डालती हूँ, आप लोग देखें और मुझे बताएं कि आपको मेरा पाठ कैसा लगता है।
तो मंदिर की वीडियो आपने देखी, आपको मेरा पार्ट कैसा लगा कमेंट बॉक्स में मुझे अवश्य बताएँ। कमेंट बॉक्स में ओम नमः शिवाय और जय पार, जय शिव पार्वती इस तरीके से लिखना बिल्कुल ना भूलें। तो अब हम चलते हैं आज के पार्ट पर। स्वागत करती हूँ मैं आप सभी का अपने इस कार्यक्रम शिवपुराण में। तो ब्रह्मा जी रुद्रदेव की, रुद्रदेव मतलब शिव जी की शादी कराने के उद्देश्य से उनके पास मिलने को आए हैं। अब इसके आगे कि मेरी ये बात सुनकर लोकेश्वर महादेव जी के मुख पर मुस्कुराहट दौड़ गई। वे श्री हरि के सामने मुझ पर मुझ मुझसे इस प्रकार बोले मतलब ब्रह्मा जी से इस प्रकार बोले। ईश्वर ने कहा, ब्रह्मन, हरे, तुम दोनों मुझे सदा ही अत्यंत प्रिय हो। तुम दोनों को देखकर मुझे बड़ा आनंद मिलता है। तुम लोग समस्त देवताओं में श्रेष्ठ और त्रिलोकी के स्वामी हो। लोकहित के कार्य में मन लगाए रहने वाले तुम दोनों का वचन मेरी दृष्टि में अत्यंत गौरवपूर्ण है। किंतु सुरश्रेष्ठगण, मेरे लिए विवाह करना उचित नहीं होगा, क्योंकि मैं तपस्या में संलग्न रहकर सदा संसार से विरक्त ही रहता हूँ। और योगी के रूप में मेरी प्रसिद्धि है, जो निर्वृत्ति के सुंदर मार्ग पर स्थित है। अपना, अपने आत्मा में ही रमन रह करता आनंद मानता हूँ। निरंजन माया से निर्लिप्त है, जिसका शरीर अवधूत दिगंबर है, जो ज्ञानी, आत्मदर्शी और कामना से शून्य है, जिसके मन में कोई विकार नहीं है, जो भोगों से दूर रहता है तथा जो सदा अपवित्र और अमंगल वेशधारी है, उसे संसार में कामनी से क्या प्रयोजन है? यह इस समय मुझे बताओ तो सही। मुझे तो सदा केवल योग में ही लगे रहने पर ही आनंद आता है। ज्ञानहीन पुरुष ही योग को छोड़कर भोग को अधिक महत्व देता है। संसार में विवाह करना पराये बंधन में बंधना है, इसे बहुत बड़ा बंधन समझना चाहिए। इसलिए मैं सत्य सत्य कहता हूँ, विवाह के लिए मेरे मन में थोड़ी सी भी अभिरुचि नहीं है। आत्मा ही अपना उत्तम अर्थ या स्वार्थ है, उसका भली भांति चिंतन करने के कारण मेरा लौकिक स्वार्थ में प्रवृत्ति नहीं होती। तथापि जगत के हित के लिए तुमने जो कुछ कहा है उसे करूँगा। तुम्हारे वचन को गरिष्ठ मानकर अथवा अपनी कही हुई बात को पूर्ण करने के लिए मैं अवश्य विवाह करूँगा, क्योंकि मैं सदा भक्तों के वश में रहता हूँ, परंतु मैं जैसे नारी को प्रिय पत्नी के रूप में ग्रहण करूँगा और जैसे शर्त के साथ करूँगा उसे सुनो। हरे ब्राह्मण, मैं जो कुछ कहता हूँ वह सर्वथा उचित ही है। जो नारी मेरे तेज को विभाग पूर्वक ग्रहण कर सके, जो योगिनी तथा इच्छा अनुसार रूप धारण करने वाली हो, उसी को तुम पत्नी बनाने के लिए मुझे बताओ। जब मैं योग में तत्पर रहूँ तब उसे भी योगिनी बनकर रहना होगा, और जब मैं कामासक्त हूँ तब उसे भी कामनी के रूप में ही मेरे पास रहना होगा। वेद वक्ता विद्वान जिन्हें अविनाशी बतलाते हैं, उन्हें ज्योति स्वरूप सनातन शिव का मैं सदा चिंतन करता हूँ और करता रहूँगा। ब्राह्मण, उन सदाशिव के चिंतन में जब मैं ना लगा हूँ तब उस भामिनी के साथ मैं समागम कर सकता हूँ। जो मेरे शिव चिंतन चिंतन में विघ्न डालने वाली होगी वह जीवित नहीं रह सकती, उसे अपने जीवन से हाथ धोना पड़ेगा। तुम विष्णु और मैं तीनों ही ब्रह्म स्वरूप शिव के अंशभूत हैं। अतः महाभागण, हमारे लिए उनका चिंतन निरंतर चिंतन करना ही उचित है। कमलासन, उनके चिंतन के लिए मैं बिना विवाह के ही रह लूँगा, किंतु उनका चिंतन छोड़कर विवाह नहीं करूँगा। अतः तुम मुझे ऐसी पत्नी प्रदान करो जो सदा मेरे कर्म के अनुकूल चल सके। ब्राह्मण, उसमें भी मेरी एक शर्त है, उसे तुम सुनो। यदि उस स्त्री का मुझ पर और मेरे वचन पर अविश्वास होगा तो मैं उसे त्याग दूंगा। उनकी ये बात सुनकर मैंने और श्रीहरि ने मंद मुस्कान के साथ मन ही मन में प्रसन्नता का अनुभव किया। फिर मैं विनम्र होकर बोला, नाथ महेश्वर प्रभु, आपने जैसी नारी की खोज आरंभ की है वैसी ही स्त्री के विषय में मैं आपको प्रसन्नतापूर्वक कह रहा हूँ। साक्षात सदाशिव की धर्मपत्नी जो उमा है, वे ही जगत का कार्य सिद्ध करने के लिए भिन्न भिन्न रूप में प्रकट हुई हैं। प्रभु, सरस्वती और लक्ष्मी ये दो रूप धारण करके वे पहले ही यहाँ आ चुकी हैं। इनमें लक्ष्मी तो श्री विष्णु की प्राण वल्लभा हो गई और सरस्वती मेरी। अब हमारे लिए वे तीसरा रूप धारण करके प्रकट हुई हैं। प्रभु, लोकहित का कार्य करने की इच्छा वाली देवी शिवा दक्षपुत्री के रूप में अवतीर्ण हुई हैं। उनका नाम सती है। सती ही ऐसी भार्या हो सकती हैं जो सदा आपके लिए हितकारिणी हो। देवेश, महातेजस्विनी सती आपके लिए आपको पति रूप में प्राप्त करने के लिए दृढ़तापूर्वक कठोर व्रत का पालन करती हुई तपस्या कर रही हैं। महेश्वर, आप उन्हें वर देने के लिए जाइए, कृपा कीजिए और बड़ी प्रसन्नता के साथ उनकी तपस्या के अनुरूप वर देकर उनके साथ विवाह कीजिए। शंकर, भगवान विष्णु की मेरी तथा इन संपूर्ण देवताओं की यही इच्छा है। आप मेरी शुभ दृष्टि से हमारी इस इच्छा को पूर्ण कीजिए, जिससे हम आदरपूर्वक इस उत्सव को देख सकें। ऐसा होने से तीनों लोकों में सुख देने वाला परम मंगल होगा और सबकी चिंता मिट जाएगी, इसमें कोई संशय नहीं है। तदंतर मेरी बात समाप्त होने पर लीला विग्रह कर धारण करने वाले भक्त वत्सल महेश्वर से मधुसूदन अच्युत ने इसी का समर्थन किया। तब भक्तवत्सल भगवान शिव ने हंसकर कहा, बहुत अच्छा, ऐसा ही होगा। उनके ऐसा कहने पर हम दोनों उनसे आज्ञा ले अपनी पत्नी तथा देवताओं और मुनियों के साथ अत्यंत प्रसन्न हो अपने अभिष्ट स्थान को चले गए। तो आज का पाठ मैं यहीं पर पूर्ण करती हूँ। कल फिर मिलेंगे एक नए पाठ में, एक नई उमंग, एक नई तरंग के साथ। तब तक के लिए आज्ञा दीजिए। मेरे पाठ को शेयर करना ना भूलें, बिल्कुल ना भूलें, और लाइक करें, पाठ पूरा देखें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब अवश्य किया कीजिए और परिवार और मित्रगणों से सब्सक्राइब अवश्य करवाइए। तो कल फिर मिलते हैं एक नए पाठ में, एक नई उमंग, एक नई तरंग के साथ। तब तक के लिए आज्ञा दीजिए। ओम नमः शिवाय।